सोशल मीडिया पर इस वक्त सिलेब्स के हर एक पोस्ट, हर एक मूव्मेंट पर है नेटिजन्स की नजर करन जोहर से लेकर आलिया भट, सोनम कपूर और सोनाक्षी सिना को पहले ही नेटिजन्स बना रहे थे निशाना अब अपनी एक और सोशल मीडिया पोस्ट की वज़े से महेश भट आ गए है नेटिजन्स के निशाने पर यूजर्स का कहना है कि महेश भट का ये पोस्ट है शेमफुल और इंसेंसिटिव दरसल महेश भट ने एक स्केलेटन की पिक्चर को सोशल मीडिया पर शेर करते हुए एक फेमस क्वोट काप्शन में लिखा Dying men think of funny things and that's what we all are here, aren't we? Dying men? Well, महेश भट ने सोचा भी नहीं होगा कि उनके इस पोस्ट को सुषान सेंग राजपूत की sad demise के साथ जोड कर देखा जाने लगेगा और इस हद तक हो जाएगी उनकी ट्रोलिंग एक यूजर ने महेश भट के इस मेसिज पर लिखा How do you cope up with the guilt? Can you sleep at night? Everyone realize the truth. Another user wrote, Yes, dying men think of leaving their loved ones and missing them forever. They think of unfulfilled wishes. They think of unrequited love. They regret hurting others. And they think of God. And all these thoughts, according to you, are nothing but funny. महेश भट को उनके इस पोस्ट पर कुछ इस तरह के reactions भी मिले हैं जिसे दिखाया नहीं जा सकता. लेकिन वहीं कुछ यूजर ने ये जरूर डिमैंड की है कि अपने इस पोस्ट के मतलब को महेश भट समझाएं. क्यूंकि फिलहां सभी को यही लग रहा है कि इस रिलेटेट टो सुशान सिंग राजपूत स्यूसाइड. मैसे इस वक्त पर सुशान सिंग राजपूत के हजारों फैंस, सिलेब्स को निशाना बना रहे हैं. चाहे सल्मान खान हो, या फिर करन जोहर, या फिर कोई भी स्टा किद्स, सुशान सिंग राजपूत के फैंस के गुस्से से कोई नहीं बचा. लेकिन साथ ही कुछ फैंस ये भी अपील कर रहे हैं कि सोशल मीडिया पर अब्यूजर्स और थ्रेट्स से फैंस को बचना चाहिए, नहीं तो उन्हें ट्रोल्स से ज्यादा कुछ नहीं समझा जाएगा. लेकिन से टूम जाएगा.